नमस्कार दोस्तों हमारी चानल true fact teaching में आपका स्वागत है आज का हमारा अपीशा है homeopathic medicine नाजा ट्रिपूडियन्स के symptom सबसे पहले हम आपसे अनुरूद करेंगे कि क्रीपिया आप हमारी चानल को लाइक करें सेयर करें सबस्क्राइब करें मिल बटन दमाना नहीं खुलें जिससे कि हमारा अरगा वीडियो आपको निवाद उससे मिलता रहे होमेपैथिक medicine नाजा ट्रिपूडियन्स के symptom नाजा ट्रिपूडियन्स औसदी जरीवय साप के जहर से तयार की जाती है जीन लोगों की तकलिफीं बाई तरफ से सुरूओकर द्याईनी तरफ जाती है जैसे दिंभार्शय कर दर्द ओवर्यन्स ट्रादूस डिप्थीरिया जोरों के दर्द आधि ऐसे लोगों मी और सुदी बहुत असरकारक सावित होती है बिविन रोगों के लक्षनों का अधार पर नजा ट्रिपुडियन सहस्तिक उप्यो जैसे मन से समदित लक्षन रोगी हर समय अपने कल्पनाओं के बारे में सुचता रहता है उसे ऐसा मौशूस होता है को उसने कुछ डल्ग की है रोगी किसी से बात करना नहीं चाहता रोगी को हखेल विराने से काफ़ी डड़ लगता है बोज़ते समय अटक अटक कर बोज़ता है, रोगी को बारिश से भी डड़ लगता है, इस तरह के लक्षणों में रोगी को नजाट्रि पुटिन सहुस्दित देने से काफी लाब मिलता है, सीर से समंधित लक्षण, कनपट्टि के बाही तरफ, तरथा बाही तरफ के कोटर प और जी मिचलाता है, परागज मुखार में रोगी के आवाज की नली सूख जाती है, रोगी को नीन आने के बाद दम सा घुर्टा मसूस होता है, रोगी को नीन आने के बाद दम सा घुर्टा हुआ प्रतीत होता है, आखों के आगे अंधिरा सचा जाना, आखों के दोनों प होता है काण स समझ्छें कान में दर्द का होना रोगी के कान में से कारी रंका बदबुदा तीखा सस्राव काना कोई रोगी से बात करता है तो वह बात रोगी को तहीं सुना इना हिना के कारण समझ में नहीं आता और और सामने वाले की बात का दूसरा मतलब ले लेता है इन लक्षनों की अधार पर अगर रोगी को नजा ट्रिपुडियर समझ दी जाए तो काफी लाब मिलता है साथ से समझत लक्षन रोगी को अपना गला ऐसा महसूस होता है जैसे कि किसी ने उसका गला जकड लिया हो और उसका दम घुट रहा हो बहुत तेरी से उटने वाली सूखी खासी मुझे लेसदार बलगम और लार का आना साम के समय रोगी को दम्मा का दौरा पढ़ना सर्थी जुगाम के साथ सूरु होने वाला दम्मा रोग आधी लक्षनों में लोगी को को नैजा ट्रिपुडियें सहसदीर देने से काफी अराम मिलता है दिल से समझे लक्षन रोगी को ऐसा नौसुस होता है को उसके दिल धरकना बंद कर दिया है और कुछ ही समय में उसकी मिर्थू भी हो जाएगी दिल बहुत तेजी से धरकने के कारण रोगी किसी से ढंग से ऐसे बात मिं नहीं कर पाता है थोड़ा सावी पदर चलने से या सारी neither करने से रोगी के दिल के धरकन बहुत तेज हो जाती है किसी ने कोई चीज चुआ दियो इसतरह कि दिल के रोगों के लख्षitarian में रोगी को यजरके पुडियाँ देने से काफी भाब मिलता है इसतरी कि बाय के दिम के गरंते में शनायु का दर्द होना, इसके बाय अस्तनों के दर्दे में खासकर किसी तरफ से ऑप्रेशन होने के बाद में में दिल में ऐसा मसुस ना, जैसा कि कोई थीच रहाूं इस तरह के लक्षनों में लोगी को नाजा ट्रिपडी सहुस्दी कराना काफी लाव दायक माना गया है। नीन से समत्य लक्षन लोगी को हट समय नीन से आते राना सोते समय दम सा गुर्तावा मसूस होना सोने के बाद खराटों का बहुत तेजी सी आना आजी लक्षनों में लोगी को नाजा ट्रिपडी सहुस्देना काफी लाव दायक माना गया है। ब्रिधी गारिक में शवारी करने से बाहीं तरफ की करवट लेटने से चलने फिनने से सोने के बाद सराब पीने से मासिक धर्म आने के बाद कपरों के दबाव से और सर्जी तथा ठंडी हवा में रोग बढ़ जाता है। छीकने से खुली हवा में गोड़े की सवारी कंडे से रोग कम होता है। हम अकसी अनुरूत करेंगे कि ना जा ट्रिपुडियंस होस्दी के परियोग सेस्ट मेडिकेसन के रूप में नहीं करें। किसी चिकिसक के साहता के बाद ही इसके सेवन करें। धान्यवादा। अपने आगे वीडियो में किसी मात्यपून विश्यापकर वाद भुण्यानकाईयों के शाथ आपिसाने प्राचों तौने। किसी मात्यवादा जब होस्ते शाहता के प्राचों वीडियों के रूप में किसी चिकित दो रुणे।